तो ये हो गया अपना बीट्स टेक्नोलॉजी, ये वाला हो गया अपना सपोर्ट टेक और ये वाला हो गया इन्फिनिटी सोल। अब आप इसमें से कौन सा लोगे भाई लोग, देखते हैं इस वीडियो में।
तो गाइस आज का जो वीडियो है वो स्पेशली जो है campus पे डेडिकेटेड है। campus के जितने भी शूज़ जो है हमारे पास रखे थे उसमें हमने सोचा कि क्यों ना कुछ बेस्ट शूज़ का एक कलेक्टिव वीडियो बनाया जाए। तो आज हम लेके आए आपके लिए campus की तरफ से 5 बेस्ट शूज़ जो आप प्रिफर कर सकते हैं ड्यूरिंग आपकी रनिंग और आपके कैजुअल वॉक के लिए। अब वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज़ अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता हो तो सब्सक्राइब करिए ताकि हम ऐसा ही कंटेंट आपके लिए लाते रहें। अब इस वीडियो में सबसे पहले मैं जिस जूते की बात करने वाला हूं वो है campus का रॉयस 2। ये आता है 1100 से 1000 रुपये वाली प्राइस टैग में। तो क्या आपको इसको प्रेफर करना चाहिए? अब गाइस बेसिकली ये जो जूता है ये Flipkart, अमेजोन वगैरह पे अवेलेबल है और वहां पर इसको ये पॉइंट ऑफ सेल करके जा रहा है कि ये जो है बहुत अच्छा रनिंग शूज है। अब रॉयस 2 जो है रॉयस 1 के मुकाबले दिखने में इतना अच्छा तो नहीं है, लेकिन हाँ सिंपल सोबर लुकिंग जूता है, बहुत प्लेन सा शूज है जिसमें आगे की तरफ मैश मटेरियल और अंदर की तरफ कॉटन मटेरियल यूज करके रखा है। बैक साइड पे आपको जो है एक रेगजीन का पोर्शन मिल जाएगा जो थोड़ा बैक सपोर्ट को है इंक्रीज करता है। सोल की बात करें तो सोल जो है यहाँ पर रबर का सोल है और इसको इन्होंने नाम दिया एक्टिव सोल। अब एक्टिव सोल नाम दिया है तो मैंने हाँ देखा कि आप देख सकते हो ये जिसको प्रेस करते हैं जब तो ये काफ़ी सॉफ्ट है। अब यहाँ पर जो इस जूते की मेन बात ये है कि यहाँ पर जो सोल है उसमें इन्होंने एंटी स्कीड सोल यूज़ करके रखा है। मतलब अगर आप जब भी रनिंग करेंगे या वॉकिंग कर रहे हैं, जॉगिंग कर रहे हैं तो ये आपको हेल्पफुल रहेगा कि आप इसमें फिसले ना। अब इस जूते में बस एक ही ड्रॉबैक है कि यहाँ पर इन्होंने campus का मेमोरी टेक लाइट जो रहता है वो यूज़ नहीं किया है, लेकिन 1000 से 1200 रुपये वाली प्राइस रेंज में मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि campus जो ये इस चीज़ में इंक्लूड करे। <coughs> अब गाइज मेन बात आती है इसके रनिंग और वॉकिंग टेस्ट में। अब कंफर्ट की बात करें तो यहाँ पर जो अपर पोर्शन है वहाँ पर मुझे बिल्कुल कंफर्ट बहुत अच्छा देखने को मिला है, काफ़ी अच्छा रहा है जूता। लेकिन जब हमें हील सपोर्ट की बात आती है तो यहाँ पर मेमोरी टेक नहीं होने के कारण जो है कंफर्ट में जो है मुझे थोड़ा सा दिक्कत होने पड़ी थी। लेकिन जब अगर आप इसको लॉन्ग रनिंग या फिर शॉर्ट रनिंग थोड़ी बहुत जब करें तो ये आपको जूता काफ़ी हेल्प करने वाला है। अब होता भी है कि रनिंग शूज़ में जो है कंफर्ट का थोड़ा इशू रहता है, तो यहाँ पर भी वही दिक्कत है। अब गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमने इस सेगमेंट में फोर्थ नंबर पे कौन सा जूता रखा है। मतलब हमने इसमें जो भी लाइन वाइज करा है वो फिफ्थ पे मैंने आपको बता दिया कि campus रॉयस 2 था। अब फोर्थ नंबर पे जो हमने इंक्लूड करा है वो है campus का फर्स्ट। ये कैंपस गो क्रेजी फर्स्ट जब लॉन्च हुआ था तो इसको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला था क्योंकि इसके लुक्स काफ़ी अच्छे थे। ये मुझे याद दिलाता है बिट्स टेक्नोलॉजी नाइकी का।
नाइकी का आपको पता होगा जब जूता आया था तो जब 2016-17 में तो उन्होंने बीट्स टेक्नोलॉजी लॉन्च करी थी, तो यहाँ पर वही को रेप्लिकेट करने की कोशिश करी है। लेकिन एक चीज़ बता दूं कि ये पूरा रेप्लिका ही है। मैं आपको जब इसको प्रेस भी करता हूँ नाइकी के इस इस campus के बीट्स टेक्नोलॉजी को, तो यहाँ पर जो है मुझे सॉफ्टनेस तो दिखती है, लेकिन जो प्लास्टिक एनग्रेविंग है, जो सोल के नीचे जो एनग्रेव्ड किया है, उस कारण जो है प्रेसिंग में थोड़ा बहुत प्रेस नहीं हो पाता है ये, तो ये यहाँ पर एक ड्रॉबैक रहा है। अब इसकी लुक की बात करें तो लुक्स में ये काफ़ी यूनिक लुकिंग शूज़ है, काफ़ी अच्छा दिखता है, स्पेशली जब ये व्हाइट कलर की हम जब बात करते हैं। इसकी बात करें तो पूरे शूज में मैश मटेरियल यूज करके रखा है, उसके ऊपर एनग्रेविंग करके रखी। बात करूं इसकी क्वालिटी की तो यहाँ पर सब कुछ जो है मैश ही यूज करके रखा है और अंदर की तरफ जो लेयर है वो कॉटन की देके रखी ताकि आपको जो है कंफर्ट जो है वो काफी अच्छा मिले। campus फर्स्ट की ब्रांडिंग करके रखी है लेफ्ट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड दोनों जगह पे, तो वो काफ़ी कूल लगती है और इसी कारण जो जूता थोड़ा सा हाईलाइट भी होता है। अब यहाँ पर एक खास बात यह है कि जो इसका इंसोल है वहाँ पर इन्होंने मेमोरी टेक यूज़ नहीं किया है, लेकिन उसके बाद भी जो पूरे जूते में कंफर्ट है वो काफ़ी अच्छा है। आपको जो हील सपोर्ट है वो भी काफ़ी अच्छा है, आपका अपर पोर्शन पर जो सपोर्ट है वो भी बहुत अच्छा है। यहाँ पर जो बीट्स टेक्नोलॉजी है, यहाँ पर बीट्स प्रॉपरली जो है इसके अंदर एनग्रेव्ड है। प्लास्टिक जो है इसका जो बैग है उसके अंदर सब कुछ बीट्स भरे हुए हैं और पीछे की तरफ जो है प्लास्टिक सोल देके रखा है वो भी एंटी स्किड मटेरियल का। अभी जो प्लास्टिक सोल देके रखा है इसमें थोड़ा सा इनने कलरफुल ट्रीटमेंट करने की कोशिश करी। आप देख सकते हैं ये पूरा ऑरेंज कलर का है और ग्रीन कलर का जो इसका साइड सोल है। आते हैं इसके वर्डिक्ट पे कि क्या आपको ये जूता लेना चाहिए। कंफर्ट काफी अच्छा है, लेकिन लॉन्ग रनिंग के लिए हम इसको प्रेफर नहीं करेंगे। जी हाँ, लेकिन अगर आप कैजुअल वियर करना चाहते हैं या फिर आप पार्टीज वगैरह पहनना चाहते हैं तो ये जूता एक मस्ट बाय है, because white colour का है। अब जो थर्ड नंबर पर मैंने जूता रखा है ना गाइस, उसका जो है मार्केट में काफ़ी ट्रेंड था। जब Flipkart की बिग बिलियन डेज आई थी तो campus ने इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया था, इस स्पेसिफिक मॉडल को, और इसका नाम रखा था campus का एबेकस शूज। प्राइस टैग रखी थी 2000 रुपये, 2100 रुपये, 2200 रुपये, क्योंकि जो मैंने 5 जूते रखे हैं वो दिखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो ये जो स्पेसिफिक शूज़ है वो आता है आपको ग्रीन कलर में। यहाँ पर भी मैश मटेरियल ही यूज़ करके रखा है ऑल ओवर the shoes में विद कॉटन एम्ब्रॉयडरिंग। आप देख सकते हैं थोड़ा सा होल पैटर्न्स है, प्लस इसमें जो है campus और एबेकस की ब्रांडिंग करके रखी है फुल शूज़ में। ये जूता भी दिखने में काफ़ी यूनिक लुकिंग है। campus की ये बात काफ़ी अच्छी है कि जब भी शूज़ बनाते हैं तो काफ़ी प्लेन सटल लुकिंग शूज़ बनाते हैं। अब मूव करते हैं इसके मेन हाईलाइटेड पॉइंट पे। जब ये शूज़ लॉन्च हुआ था तो इन्होंने इसमें सपोर्ट टैग करके जो है सोल लॉन्च किया था। अब सपोर्ट टैग जो है आपको पहले दिखा देता हूँ कैसा होता है। थोड़ा हीली पैटर्न में होता है, प्लास्टिक एनग्रेव्ड होती है, प्लास्टिक एनग्रेविंग आप देख सकते हैं पूरी है। और जो साइड पैटर्न है वहां पर जो है सोल जो है इसका काफ़ी बड़ा देके रखते हैं। मिड सोल में कवरिंग काफ़ी अच्छी रहती है, आउट सोल में कवरिंग काफ़ी अच्छी रहती है। सपोर्ट टैग की तो हमने बात कर ली, लेकिन अब मूव करते हैं इसके मेन टेस्ट पे जो कि होता है रनिंग और जॉगिंग टेस्ट। अब रनिंग में बात करता हूं तो कंफर्ट मुझे काफ़ी अच्छा मिला है, स्मूथ रनिंग होगी।
लेकिन लॉन्ग रनिंग में प्रिफरेबल नहीं है ये शूज़। उसका रीज़न ये आता है कि जो सपोर्ट टैग इनमें इंक्लूड करके रखा है वो थोड़ा सा इस शूज़ को हैवी बनाता है जब आप पाँव में पहनते हैं। अब आप में से स्ट्रीट रनिंग कौन कौन करता है, जो रोड रनिंग करता हो, जॉगिंग करता हो रोड्स वगैरह में, तो उनके लिए शूज़ है और इसका नाम है campus का स्ट्रीट रन। ये मेरे हाथ में वो शूज़ है, दिखने में काफ़ी प्रीमियम लुकिंग है। ऐसा शूज़ मार्केट में बहुत कम मिलते हैं, बहुत प्रीमियम लुक लगता है। आप देख सकते हैं ये जो इसकी पूरा ग्रे कलर जो मेरे पास है, पूरा जो मैश मटेरियल यूज़ करके रखा है, कॉटन का जो कपड़ा दे के रखा है, उस कारण जो है आपको ब्रीदिंग वगैरह जो है काफ़ी अच्छी रहेगी लेग्स में। सेकेंडली इसकी बात करते हैं जो इसका हमारा फुट का बैक सपोर्ट होता है, वहाँ पर जो कुशनिंग एक्स्ट्रा दे के रखी है वो काफ़ी अच्छी है, क्योंकि होता है कभी कभी शूज़ जो है बैक साइड पे हमें बहुत ईचिंग करते हैं, सपोर्ट करते हैं और फिर वहाँ पर जो है हमें खराश वगैरह से हो जाती है। तो इसका जो बोलूँगा बहुत थम्स अप है, ये काफ़ी शूज़ में इंक्लूड करना चाहिए। थर्ड हो गया, इसमें भी मेमोरी टेक लाइट जो है इन्हें यूज़ करके रखा है। तो मेमोरी टेक लाइट जो इनका इंसोल होता है वो मैंने पहले ही बता चुका हूँ कि ये काफ़ी कंफर्टेबल रहता है, काफ़ी मोटी लेयर जो रहती है। अब फोर्थ में बात कर रहा था इसके सोल की। ये जो सोल है इसका गाइस वो है कुशन रिवॉल्यूशन। अब कुशन रिवॉल्यूशन दे के रखा है वो इसलिए क्योंकि इसका मिड सोल, इन सोल और आउट सोल जो तीनों में जो वर्किंग करके रखी है वो काफ़ी स्मूथ है, मतलब काफ़ी सॉफ्ट है ये। जब मैं इसको प्रेस भी करता हूँ आप देख सकते हैं इस वीडियो में, क्योंकि ये जूता आता है 1400 1500 में और हो सकता है कि सेल में आपको इससे कम में भी मिल जाए। या नेक्स्ट वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे पूछना चाहूँगा कि campus जो है अपने IPOs लेने वाला है, तो कौन कौन है जो यहाँ पर शेयर्स वगैरह में इंटरेस्ट रखता है और IPO में लगाने वाला है पैसा, और क्या ये मेरी न्यूज़ सही है मुझे बोल के कमेंट सेक्शन में। यार किस किसने आर्टेमिस फाउल जो है मूवी देखी है, क्योंकि ये जो जूता है वो उसी नाम से आता है, campus का आर्टेमिस। ये भी काफी प्रीमियम लुकिंग शूज है गाइस, और इस वीडियो पे हमको इतना प्यार देने के लिए thank you so much. Campus के आर्टेमिस पे आपने काफी व्यूज दिए। ये Ajio के सेल में मुझे याद है 900 रुपये समथिंग में मिल रहा था, तो जिसने लिया होगा उसके लिए तो बैंग ऑन डील रही है। आगे भी अगर ऐसी डील आएगी तो मैं फॉर श्योर आपको बताऊंगा। आप करंट इसके रेट की बात करें तो ये 1600-1800 रुपये वगैरह में मिल जाता है आपको ऑनलाइन मार्केट में। अमेजोन हो गया, Flipkart हो गया, Ajio हो गया, जितने भी सेलर्स हो गए। अब मैंने जो पहले रिव्यू किया था वो व्हाइट कलर में था, इस बार जो मेरे पास शूज़ है वो ब्लू कलर में है। मैंने पहले आपको दिखा नहीं पाया था, लेकिन मैंने पर्सनल यूज़ के लिए जो है ये शूज़ को इंक्लूड करा था, मैंने लिया था। तो गाइस बात कर रहे थे जूते की, काफ़ी प्रीमियम लुकिंग शूज़ है, ब्लू कलर में ऑप्शन आता है। इसके मेन बात करें कंफर्ट वगैरह की, मेमोरी टेक जो इसमें इंक्लूड करके रखा है। अब इसका जो मेन हाईलाइटेड पॉइंट था जिसके कारण ये सेल हो रहा था शूज़, वो होता है इसका इन्फिनिटी कैप्सूल। अब इन्फिनिटी कैप्सूल जो होता है वो हाइड्रोजन नाइट्रोजन बैग वगैरह में प्लास्टिक लेयरिंग के अंदर 6 सोल जो इंक्लूड करके रखते हैं, तो वो क्या है प्रेसिंग वगैरह होती है और कंफर्ट जो है काफ़ी अच्छा होता है। आप वीडियो में देख सकते हैं कितना अच्छा प्रॉपरली ये प्रेस हो रहा है जब भी मैंने इसको हील से जो है इसको प्रेस किया है। तो गाइस इस शूज़ के स्पेसिफिक वर्डिक्ट की बात करूं तो ये रनिंग में जो है काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन हम आपको यही बोलेंगे कि ट्रेनिंग शूज़ आप इसको यूज़ कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि आप लॉन्ग रनिंग वगैरह इसमें कर रहे हैं। कंफर्ट काफ़ी अच्छा है, लेकिन हमारी तरफ से बेस्ट सजेशन यही रहेगा कि अगर आप कैजुअली वियर करना चाहते हैं या फिर पार्टीज वगैरह वियर करना चाहते हैं तो इससे बेटर ऑप्शन कोई शूज़ हो ही नहीं सकता, because ये काफ़ी कलर ऑप्शंस में आता है। तो इस वीडियो में मैंने campus के सबसे 5 बेस्ट शूज़ जो मुझे लगे वो इंक्लूड करे थे। अगर मैंने कुछ मिस करा हो तो वो आप बताना कमेंट सेक्शन में कि आपका फेवरेट शूज़ campus का कौन सा रहा, और अगर आप इन पांचों में से कोई सा बाय करना चाहते हैं तो वो कौन सा रहेगा। आते रहेंगे हम ऐसे ही टाइप के वीडियोज से। सब्सक्राइब करिए चैनल को और लाइक करिएगा हमारे इस वीडियो को।
Fearless.